हेलो स्टूडेंट्स, मैं Omprakash Saran, faculty of chemistry at team CLC Sikar. तो देखो बच्चों, आज पंच नंबर डिस्कस करेंगे 12 है और Topic है Electrochemistry. काफ़ी कॉन्सेप्चुअल चैप्टर है और काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है। तो देखो पहला क्वेश्चन आप पढ़ो, on electrolysis a solution of dilute H2SO4। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए डाइल्यूट H2SO4 क्या होता है। डाइल्यूट H2SO4 का मतलब H2SO4 की अमाउंट बहुत ही कम है, यानी कि सोल्यूट की अमाउंट बहुत कम होती है, सोलवेंट की अमाउंट बहुत ज्यादा होती है। तो ऐसे सॉल्यूशन को आप क्या कहोगे, डाइल्यूट सॉल्यूशन। और कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन क्या होता है, जिसमें सोल्यूट की अमाउंट बहुत ज्यादा हो और सॉल्वेंट की अमाउंट बहुत कम हो, ऐसे सॉल्यूशन को आप क्या बोलोगे, कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन। तो डाइल्यूट H2SO4 का मतलब H2SO4 बहुत ही कम है, तो वाटर बहुत ज्यादा हो गया। Between platinum electrode the gas evolve at the anode is. तो देखो ये अपन एक सेल का फॉर्मेशन करेंगे, एक होता है इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, एक होता है इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। तो ये इलेक्ट्रोलाइटिक सेल जिसमें एनोड क्या होता है, पॉजिटिव, और कैथोड नेगेटिव टर्मिनल से अटैच होता है। बीच में क्या लगाते हैं, एक बैटरी लगाते हैं, इसका पॉजिटिव टर्मिनल, इसका नेगेटिव टर्मिनल। यहाँ पे अपन डाइल्यूट H2SO4 लेंगे। Dilute H2SO4 it means dilute H2SO4 का मतलब H2SO4 की अमाउंट बहुत ज्यादा है, तो इसकी अमाउंट बहुत कम होगी। और तो अपन जो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होगा वो अकॉर्डिंग टू वाटर के आयंस के अकॉर्डिंग होगा। तो वाटर के आयंस कौन से होंगे, H plus OH minus ion, और इसके आयन कौन होंगे, H plus और HSO4 minus one, जो अपन कंसीडर नहीं करेंगे क्योंकि ये डाइल्यूट सॉल्यूशन है। तो H plus और OH माइनस आयन क्या होंगे, इस सॉल्यूशन के अंदर होंगे, और आप जैसे इलेक्ट्रिसिटी पास करोगे तो आयंस है वो अपोजिट चार्ज इलेक्ट्रोड की तरफ क्या करेंगे, माइग्रेट करेंगे। तो OH माइनस आयन कहाँ पे आके डिपॉजिट होगा, एनोड पे, और H plus आयन कहाँ पे डिपॉजिट होगा, कैथोड पे। तो एनोड पे कौन सी गैस रिलीज होगी, O2, और कैथोड पे कौन सी गैस रिलीज होगी, हाइड्रोजन गैस। तो आपका क्वेश्चन क्या है, एनोड पर उत्पन्न होने वाली गैस होगी, तो एनोड पे कौन सी गैस है, ऑक्सीजन गैस है। तो third option is correct. Next question, in the electrolysis of which solution OH minus ion are discharged in preference of Cl minus ion। वही इलेक्ट्रोलाइटिक सेल जिसमें एनोड क्या होगा, एनोड पॉजिटिव, कैथोड नेगेटिव, बीच में बैटरी लगा दी आपने। तो देखो OH माइनस आयन और Cl minus ion दो आयन है, तो OH माइनस आयन का माइग्रेशन पहले होगा किससे, Cl minus ion से, यानी OH माइनस आयन पहले जाके डिस्चार्ज होगा किस पे, एनोड पे। दोनों एनोड पे होंगे क्योंकि दोनों पे चार्ज क्या है, नेगेटिव चार्ज है, तो दोनों एनोड की तरफ क्या होंगे, माइग्रेट होंगे, लेकिन OH माइनस आयन Cl minus से पहले विसर्जित होगा। तो देखो डाइल्यूट NaCl, dilute NaCl दे रखा है, एक ऑप्शन वेरी डाइल्यूट NaCl दे रखा है। It means very dilute का मतलब इसकी अमाउंट बहुत ही कम है, इसमें भी कम है लेकिन इसके अंदर बहुत ही कम हो जाएगी, तो इसके अंदर बहुत ही कम हो जाएंगी, तो आप इसको तो कंसिडर कर ही नहीं सकते। चार टाइप के आयन हो जाएंगे, Na plus, Cl minus ion और ये H plus OH minus ion, ये वाटर के आयन्स हो जाएंगे। तो इसको तो आप कंसिडर कर नहीं सकते क्योंकि वेरी डाइल्यूट सॉल्यूशन है, this is the very dilute solution, तो इसको कंसिडर करोगे नहीं। और H और OH माइनस आयन में कौन सा आयन माइग्रेट होगा, OH माइनस आयन माइग्रेट होगा, तो किस में होगा, वेरी डाइल्यूट NaCl में हो रहा है, ठीक है। इसमें तो OH माइनस आयन होंगे भी नहीं क्योंकि सॉलिड NaCl है, इस फ्यूज्ड NaCl के अंदर भी OH माइनस आयन नहीं होंगे, सिर्फ Na plus और Cl minus ion होंगे। तो दोनों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन ज्यादा सही होगा, सेकंड ऑप्शन ज्यादा सही होगा क्योंकि OH माइनस आयन यहाँ पे आके एनोड पे आके क्या होंगे, डिस्चार्ज होंगे। Next question, brine solution on electrolysis will not give. Brine solution क्या होता है, सबसे पहले aqueous solution of NaCl, ये NaCl के एक्वस सॉल्यूशन को आप क्या कहोगे, ब्राइन सॉल्यूशन। तो देखो इसमें चार टाइप के आयन होंगे, Na plus, Cl minus ion, H plus और OH माइनस आयन, चार प्रकार के आयन होंगे। और ये किस पे जाके डिपॉजिट होगा, कैथोड पे, क्यों कैथोड क्या होता है इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा होता है। और ये कहाँ पे जाके डिपॉजिट होंगे, एनोड पे, क्यों एनोड क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो देखो इन दोनों में कौन सा डिपॉजिट होगा, तो देखो इन दोनों में होगा H plus आयन, जो कैथोड पे आके क्या हो जाएगा, डिपॉजिट हो जाएगा। तो एट कैथोड पे रिएक्शन क्या होगी, क्यों डिपॉजिट होगा, क्योंकि इसका रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा होता है, इसलिए सबसे पहले जाके क्या होगा, डिपॉजिट होगा। तो H plus अक्वस से H2 gas plus two electron, यहां पे टू कर दो आप, तो हाइड्रोजन गैस आपको कहां पे मिलेगी, कैथोड पे मिलेगी। इधर देखो Cl minus और OH माइनस आयन में कौन सा सबसे पहले जाके डिपॉजिट होगा, तो यहाँ पे Cl minus ion anode पे जाके सबसे पहले डिपॉजिट होगा, क्योंकि इसका डिस्चार्ज पोटेंशियल क्या है, OH माइनस आयन से कम है। यानी डिस्चार्ज पोटेंशियल से भी दे सकते हो, रिडक्शन पोटेंशियल से आप देख सकते हो कि कौन सा आयन पहले जाके डिपॉजिट होगा। तो एट कैथोड पे रिएक्शन क्या होगी, सॉरी एट एनोड पे, तो एट एनोड पे Cl minus ion two Cl minus ion से क्लोरीन गैस, तो यहाँ पे कौन सी गैस डिपॉजिट होगी, क्लोरीन गैस डिपॉजिट होगी। तो कैथोड पे हाइड्रोजन गैस और एनोड पे कौन सी गैस, क्लोरीन गैस आके क्या हो जाएगी, डिपॉजिट हो जाएगी। और सॉल्यूशन में क्या बचेगा, NaOH बचेगा। जो रिमेनिंग सॉल्यूशन है वो क्या बचेगा, NaOH। एक तो क्लोरीन गैस होगी, एक सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया और एक हाइड्रोजन होगी। तो कौन सा नहीं मिलेगा, ये भी आपको मिल जाएगा, ये भी मिल जाएगा, ये भी मिल जाएगा, लेकिन O2 आपको नहीं मिलेगी। तो ब्राइन सॉल्यूशन में का इलेक्ट्रोलाइसिस करते हो तो कौन सी चीज नहीं मिलेगी आपको, ऑक्सीजन गैस नहीं मिलेगी। इसका मतलब fourth option is correct. Next question, on the basis of the information available from the reaction, ये आपको रिएक्शन दे रखी है जिसका डेल्टा जी आपको दे रखा है माइनस का 287 kilojoule per mole of O2। The minimum EMF required to carry out an electrolysis of Al2O3 is। तो देखो डेल्टा जी और एनोड सेल में क्या रिलेशन होता है, तो आपको रिलेशन याद होना चाहिए। Delta G is equal to minus का N F E cell. Delta G यहाँ पे क्या है, change in Gibbs energy, E cell क्या है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, एन यहाँ पे क्या है, number of transfer electron, F क्या है यहाँ पे, फैराडे कांस्टेंट। तो N number of transfer electron, तो इसमें सबसे पहले आपको ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन देखने पड़ेंगे। तो ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन आप कैसे देखोगे, एल्यूमिनियम जीरो से किस में जा रहा है, यहाँ पे एल्यूमिनियम की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, प्लस का थ्री। आपसे पूछा है Al2O3 का विद्युत अपघटन करने के लिए आवश्यक न्यूनतम विद्युत वाहक बल क्या होगा। तो देखो एक एल्यूमिनियम के लिए कितने इलेक्ट्रॉन का चेंज है, तीन इलेक्ट्रॉन का चेंज, तो Al2O3 के अंदर कितने एल्यूमिनियम है, दो है, तो दो एल्यूमिनियम के लिए कितने इलेक्ट्रॉन का चेंज है, छह का, तो N यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिक्स। लेकिन मोल एक नहीं है, टू बाई थ्री मोल है, ठीक है। तो जो मोल का चेंज है N है वो क्या हो जाएगा, फोर बाई थ्री माइनस का two by three into six. ऐसे आप नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो ये हो जाएगा two by three इंटू सिक्स, तो कितना हो जाएगा फोर। तो नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने होंगे four. N is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे वैल्यू आप पुट करोगे फोर। एफ है फैराडे कांस्टेंट, तो एक फैराडे बराबर होता है nine six five double zero coulomb. तो आप इसे इजीली रूप से निकाल सकते हो। माइनस का eight to seven kilo joule दे रखा है तो इसको जूल में कन्वर्ट करो तो delta G is equal to minus का एन की वैल्यू फोर, एफ है nine six five double zero coulomb E cell. यहाँ पे डेल्टा जी आपको कितना दे रखा है, माइनस का एट टू सेवन, तो माइनस का एट टू सेवन किलो जूल को जूल में कन्वर्ट करो, टेन की power three is equal to minus का four into nine six five double zero E cell. Minus से माइनस कैंसिल आउट हो गया तो E cell is equal to क्या हो जाएगा, एट टू सेवन इंटू टेन की power three upon four into nine six five double zero. ऊपर कितना आएगा टेन, और इसके अंदर लगभग ई सेल की वैल्यू क्या आएगी, कैंसिल आउट करो तो ये फाइव टाइम्स जाएगा, ये टू टाइम्स जाएगा, ये लगभग हो जाएगा फोर वन थ्री, इसका इसमें लगभग कितनी बार जाएगा, ई सेल आ जाएगा फाइव से मल्टीप्लाई करो तो ये आ जाएगा two zero six five upon nine six five, तो ये अप्रोक्सीमेटली टू टाइम्स जाएगा। आगे आपको देखने की कोई जरूरत नहीं क्योंकि टू कौन से ऑप्शन में दे रखा है, सेकंड ऑप्शन में दे रखा है, तो second option is correct. Next question, during the electrolysis of molten NaCl, यानी सिर्फ इसमें Na plus और Cl minus ion है। The time required to produce 0.1 mole of chlorine gas using a current of 3 ampere, यानी क्लोरीन गैस ऑब्टेन हो रही है तो क्लोरीन गैस ऑब्टेन हो रही है तो Cl minus ion Cl2 plus two electron, यहां से आपको नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने मिल जाएंगे, टू मिल जाएंगे। कितनी mole, 0.1 mole chlorine gas obtain हो रही है तो कितना टाइम लगेगा, तो we know that number of gram equivalent according to first law of thermodynamic, first law of Faraday, number of gram equivalent is equal to mole into n factor is equal to क्या हो जाएगा, I T upon nine six five double zero coulomb. तो मोल कितना दे रखा है इसमें zero point one zero, N factor calculate कर लिया कितना टू, आई करंट कितने देर के थ्री एम्पियर, टाइम सेकंड में आएगा अपॉन nine six five double zero. एक पॉइंट से यहां से एक जीरो कैंसिल आउट हो गया तो टाइम is equal to क्या आ जाएगा, Two into nine six five zero upon three, ये आएगा सेकंड में। तो इसको मिनट में कन्वर्ट करोगे तो कितना आ जाएगा, two into nine six five zero upon three into sixty, तो थ्री इंटू सिक्सटी कितना हो जाएगा, वन एट्टी। तो इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो वन एट्टी आएगा। जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, तो टाइम इक्वल टू कितना आ जाएगा, नाइन सिक्स फाइव में एटीन से डिवाइड करो तो ये फाइव, फिर कितना बचेगा थ्री, तो टू इंटू फिफ्टी थ्री के अप्रोक्सीमेटली आएगा। तो ये एक सौ दस मिनट जो लगभग आ रहा है वो क्या आएगा, टाइम हो जाएगा। तो टाइम एक सौ दस मिनट, तो third option is correct. Next question, what is the correct Nernst equation for reaction taking place in the following cell. निम्न सेल अभिक्रिया में नर्न्स्ट समीकरण का सही रिलेशन है। तो नर्न्स्ट समीकरण लिखो आप, तो ये आपको लर्न होनी चाहिए। E cell equal to E naught cell minus zero point zero five nine one upon N log ten base product की कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन। ये एक्वस वाली आपको पुट करनी है, सॉलिड के केस में कंसंट्रेशन क्या होगी, वन होगी। तो देखो ये सेल का रिप्रेजेंटेशन, ये है सोल्ट ब्रिज, इधर एनोडिक पार्ट है, इधर कैथोडिक पार्ट है। एनोडिक पार्ट में ऑक्सीडेशन होता है, कैथोडिक पार्ट में क्या होता है, रिडक्शन होता है। तो आप रिएक्शन लिखो एट एनोड, तो एट एनोड पे रिएक्शन क्या होगी, एनोड पे हमेशा क्या होगा, ऑक्सीडेशन, तो Mg किसमें जाएगा, Mg plus two plus two electron. At cathode पे क्या होगा, एट कैथोड पे रिडक्शन होगा, रिडक्शन होगा तो क्लोरीन प्लस टू इलेक्ट्रॉन से two C L minus one aqueous. ये दोनों आयन किस स्टेट में, एक्वस में, और ये सॉलिड, क्लोरीन क्या है, गैस में। अब ये फाइनल रिएक्शन आ जाएगी आपके पास, तो दोनों को ऐड कर लो, रिएक्टेंट साइड रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के साइड प्रोडक्ट। Mg ये सॉलिड में, क्लोरीन गैस, दो इलेक्ट्रॉन से दो इलेक्ट्रॉन क्या होगा, कैंसिल आउट, या Mg plus two aqueous plus two C L minus one aqueous. ये नर्न्स्ट, इसकी नर्न्स्ट इक्वेशन आपको बनानी है। तो देखो E cell is equal to E naught cell minus का zero point zero five nine one. अब देखो नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन इसमें कितने होंगे, दो होंगे नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन कितने को कैंसिल आउट कर रहे हो आप, दो को कर रहे हो। लेकिन यहाँ पे सिर्फ एन की फॉर्म में आपको पुट करना है लॉग टेन बेस प्रोडक्ट। तो प्रोडक्ट में क्या है, एम जी प्लस टू है और C L minus N aqueous है। तो एम जी प्लस टू की कंसंट्रेशन और Cl minus ion की कंसंट्रेशन का स्क्वायर अपॉन रिएक्टेंट में देखो आप, रिएक्टेंट में मैग्नीशियम तो क्या है सॉलिड में, तो इसकी कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी वन, और क्लोरीन गैस है, क्लोरीन का मेस गैस है तो इसका प्रेशर लेंगे और इसका प्रेशर कितना देर का है वन एटीएम, तो यहाँ इसका प्रेशर कितना देर का है वन एटीएम, तो ये नर्न्स्ट इक्वेशन आ जाएगी। ऐसा कौन सा ऑप्शन दे रखा है, ऐसा थर्ड ऑप्शन दे रखा है, तो थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट। ठीक है बच्चों, next question, a current of nine six point five ampere is pass for 18 minute between nickel electrode in 500 ml solution of 2m nickel nitrate. The molarity of solution after electrolysis would be. तो देखो इनिशियल कंसंट्रेशन आपको कितनी देर की निकल नाइट्रेट की, तो इनिशियल कंसंट्रेशन, इनिशियल कंसंट्रेशन दे रखी है, कंसंट्रेशन मोलरिटी की फॉर्म में लेंगे तो मोलरिटी इक्वल टू क्या होता है, मोल अपॉन वॉल्यूम। तो इनिशियल मोल यहाँ पे अपन लेंगे तो इनिशियल मोल कितने हो जाएंगे, इनिशियल मोल, तो मोल कैसे निकालोगे, मोलरिटी इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम आप किसमें लोगे, लीटर के अंदर लोगे, तो टू इंटू वॉल्यूम कितना है five hundred M L upon thousand, तो ये हो जाएगा वन मोल। तो इनिशियल मोल वन है। जब आप इलेक्ट्रोलाइसिस करोगे, इतनी एम्पियर करंट है, 18 मिनट के लिए आप पास करोगे तो कुछ मोल क्या होंगे, इलेक्ट्रोड पे जाके डिपॉजिट होंगे। तो रिमेनिंग कंसंट्रेशन निकाल लेते हैं। ये दो इलेक्ट्रोड ले लिए, ये एनोड है, ये कैथोड है, एनोड है पॉजिटिव, कैथोड है नेगेटिव। तो इस पे कितने मोल डिपॉजिट होंगे, यहाँ पे निकल आके डिपॉजिट होगा तो कितने निकल के मोल डिपॉजिट होंगे। जब इतनी एम्पियर करंट इतने टाइम के लिए पास करते हैं तो नंबर ऑफ मोल आप निकाल सकते हो। अभी निकालता नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट, तो according to first law of Faraday mole into n factor, n factor कितना आएगा, दो आएगा सिंपल से, mole into two equal to I, I current कितनी देर की आपको करंट दे रही है nine six point five into eighteen minute, तो मिनट को हमेशा किस में कन्वर्ट करना है, सेकंड में, इंटू सिक्सटी अपॉन कितना आएगा nine six five double zero, point का उठाओगे तो एक जीरो और नीचे आ जाएगा, तो नाइन सिक्स फाइव से nine six five cancel out, zero से जीरो कैंसिल आउट, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, मोल आप कैलकुलेट कर लोगे तो मोल इक्वल टू क्या आ जाएगा, टू से eighteen, nine times nine into six, 54 हो गया, अपॉन नीचे कितना आया 100, तो ये आएगा 0.54। इतने मोल क्या होगी, इतने मोल इस इलेक्ट्रोड पे आके डिपॉजिट होगी। तो रिमेनिंग मोल आप निकाल सकते हो। तो remaining mole, remaining mole equal to क्या हो जाएगा, इनिशियल मोल कितने, 1 मोल है, डिपॉजिट कितने होंगे 0.54, तो रिमेनिंग कितने ये 0.46, ये मोल रिमेनिंग रहेगी। आपसे क्या पूछिए, मोलरिटी पूछिए, तो मोलरिटी आप निकाल सकते हो। मोलरिटी बराबर मोल कितने रिमेनिंग 0.46, वॉल्यूम कितना 500 एम एल इंटू 1000, तो ये कितना हो जाएगा 0.92 M. This is the molarity of this nickel nitrate. तो कौन सा ऑप्शन है, second option is correct. The 3 Faraday of electricity are passed through molten Al2O3, aqueous solution of copper sulfate and molten NaCl taken in different, different electrolytic solution cell. The amount of aluminum, copper and sodium deposited at the cathode will be in ratio of. तो देखो तीन इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन ले रखे हैं, उनके मोलों का रेशियो निकालना है। तो we know that number of gram equivalent is equal to number of gram equivalent is equal to mole into N factor. तो देखो इसका एन फैक्टर कितना होगा, प्लस थ्री, इसका कितना होगा प्लस टू, और इसका कितना होगा प्लस का वन। ओके, तो नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट और ग्राम इक्विवेलेंट, एक ग्राम इक्विवेलेंट बराबर कितना होता है, एक फैराडे। तो कितने फैराडे करंट पास किए, थ्री फैराडे। तो यह नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट कितना आएँगे, three is equal to mole into N factor. N factor अगर इसके केस में लें तो थ्री से डिवाइड हो जाएगा, तो ये A L two O three के केस में, तो इस केस में मोल कितना आएगा, तो इस केस में मोल आएगा three by three equal to one. अब कॉपर सल्फेट की बात करता हूं मैं, तो in case of copper sulphate C U S O four three faraday, number of gram equivalent three, mole into N factor कितना है इसका टू, तो यहाँ पे रेशियो मोल का क्या आएगा थ्री बाई टू, यानी कि वन पॉइंट फाइव। नेक्स्ट कौन सा है, सोडियम क्लोराइड, तो NaCl। तो NaCl के केस में क्या होगा, मोल इंटू एन फैक्टर कितना है, सोडियम क्लोराइड का वन होगा। यानी सोल्ट में आप एन फैक्टर कैसे निकालते हो, टोटल पॉजिटिव चार्ज या फिर टोटल नेगेटिव चार्ज से। तो मोल इंटू एन फैक्टर वन हो गया NaCl का, और थ्री फैराडे इलेक्ट्रिसिटी पास की, तो इस केस में मोल कितना आ जाएगा, थ्री बाई वन कितना आ जाएगा, थ्री। तो जो मोलों का रेशियो है वो वन, वन पॉइंट फाइव और थ्री। ऐसा कौन सा ऑप्शन में दे रखा है, ऐसा थर्ड ऑप्शन में दे रखा है, तो थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट। काफी आसान क्वेश्चन है, कई बार आ चुके हैं। Question next, which solution will show highest resistance during the passage of current, यानी सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस कौन दर्शाएगा अगर आप सबसे ज्यादा करंट पास करोगे तो। अगर हायर कंसंट्रेशन है, हायर कंसंट्रेशन तो हायर रेजिस्टेंस होगा, सिंपल सी बात है, एंड लोअर कंडक्टेंस, कंडक्टेंस क्या होगी, लो होगी, क्योंकि कंडक्टेंस बराबर क्या होता है, वन अपॉन आर. तो देखो किसकी कंसंट्रेशन सबसे ज्यादा, हायर कंसंट्रेशन किसकी ज्यादा, उसी का रेजिस्टेंस सबसे ज्यादा होगा। तो देखो यहाँ पे कंसंट्रेशन क्या है पॉइंट जीरो फाइव, यहाँ पे कंसंट्रेशन क्या है टू, यहाँ पे कंसंट्रेशन पॉइंट वन और यहाँ पे कंसंट्रेशन क्या है वन एन। तो सबसे ज्यादा कंसंट्रेशन किसमें है, सेकंड ऑप्शन में, तो second option is correct. Next question है, an electric current is pass through silver voltmeter connected to a water voltmeter. The cathode of silver voltmeter weight है zero point one zero eight more at the end of the electrolysis, the volume of oxygen gas. तो देखो सिंपल सी बात है, सिल्वर नाइट्रेट का इलेक्ट्रोलाइसिस हो रहा है यहाँ पे, ये एनोड है जो पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा है, ये कैथोड है जो नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा है। तो यहाँ पे आपको सिल्वर मेटल मिलेगी और यहाँ पे ऑक्सीजन गैस मिलेगी। तो आपसे वॉल्यूम पूछा है एसटीपी पे, तो number of gram equivalent equal to क्या होता है, weight upon equivalent weight is equal to I into T upon nine six five double zero upon V upon V E. ये इक्विवेलेंट वॉल्यूम है। और ऑक्सीजन के केस में इक्विवेलेंट वॉल्यूम कितनी होगी, फाइव पॉइंट सिक्स लीटर। तो वेट आपको कितना दे रखा है, कैथोड पे कितना ग्राम डिपॉजिट होगा सिल्वर का, जीरो पॉइंट वन जीरो एट, और सिल्वर का मोलिकुलर वेट कितना होता है वन जीरो एट, एन फैक्टर कितना होगा उसका वन। ये आ गया आपके पास उसका equivalent weight is equal to volume upon equivalent volume. Oxygen के केस में कितनी होगी फाइव पॉइंट सिक्स लीटर, हाइड्रोजन के केस में इलेवन पॉइंट टू लीटर, क्लोरीन के केस में भी इलेवन पॉइंट टू लीटर। तो यहाँ पे फाइव पॉइंट सिक्स लीटर आप पुट करोगे, पॉइंट का उठाओगे तो नीचे कितना आ जाएगा थाउजेंड, ये से कैंसिल आउट हो गया तो वी कितना हो जाएगा फाइव पॉइंट सिक्स अपॉन थाउजेंड।
अब ये आएगा किसमें, लीटर में, और इसको एम एल में कन्वर्ट करोगे तो आप क्या करोगे, टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये कितना आ जाएगा, five point six centimetre cube. Thousand से थाउजेंड क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन दे रखा है, ऐसा थर्ड ऑप्शन दे रखा है, तो third option is correct. Next question, a direct current deposit 54 gram of silver, atomic mass दे रखा है इसका, during the electrolysis electrolytic reaction, how much aluminium would be deposit from aluminium chloride solution by the same amount of electricity. Electricity दोनों में क्या रखी है, सेम है। It means कौन सा है, सेकेंड लॉ ऑफ फैराडे। तो second law of Faraday, same current आते ही सेकेंड लॉ ऑफ फैराडे, तो W A G upon E A G is equal to W aluminium upon E aluminium. तो देखो वेट कितना दे रखा है सिल्वर का, 54 अपॉन इक्विवेलेंट वेट कितना होता है 108 अपॉन एन फैक्टर कितना होता है सिल्वर का 1। इधर वेट आपको निकालना किसका है, एल्यूमिनियम का, अपॉन एल्यूमिनियम का इक्विवेलेंट वेट कितना होगा, एल्यूमिनियम का एन फैक्टर कितना होता है 3, और एटॉमिक वेट कितना होता है 27, तो 27 बाई 3 कितना हो जाएगा 9। तो डब्ल्यू एल्यूमिनियम कितना हो जाएगा यहाँ पे, डब्ल्यू एल्यूमिनियम इक्वल टू, इसको इसमें डिवाइड करोगे तो 2 टाइम्स जाएगा, तो 1 बाई टू इंटू नाइन, तो ये आ जाएगा 4.5 ग्राम। तो 4.5 ग्राम डिपॉजिट होगा जब 54 ग्राम सिल्वर का डिपॉजिट होता है। तो 4.5 किसमें देर का, first option is correct. Next question, in an electroplating experiment milligram of silver is deposited when 4 ampere current follow for 2 minute. यानी एम ग्राम सिल्वर का डिपॉजिट होगा जब इतनी एम्पियर करंट आप इतने टाइम के लिए पास करते हो। The amount of silver deposited by 6 ampere of current flowing for 40 second will be. तो अगर 6 एम्पियर करंट आप 40 सेकंड के लिए पास करते हो तो कितने अमाउंट सिल्वर की डिपॉजिट होगी। तो सिंपल सी बात है, दो आप इक्वेशन बनाओ इसमें, weight upon equivalent weight is equal to I into T upon nine six five double zero. Okay, तो देखो वेट कितना दे रखा है, M milligram, M gram weight है, अपॉन इक्विवेलेंट वेट कितना होगा, इक्विवेलेंट वेट तो सिल्वर सेम है, तो यहाँ पे E A G upon टाइम कितना दे रखा है इसमें, करंट फोर एम्पियर और टाइम दे रखा है two minute, two into sixty upon nine six five double zero. ये इक्वेशन फर्स्ट होगी। और इक्वेशन सेकंड, आपको कितना अमाउंट, ये अमाउंट निकालना है जब इतनी करंट इतने टाइम के लिए पास करें तो अमाउंट आप एक्स मान लो अपॉन ई ए जी, एक्स की वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है। सिक्स एम्पियर फोर्टी सेकेंड के लिए पास करते हैं upon nine six five double zero coulomb. Equation एक से इक्वेशन दो को आप डिवाइड करोगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ई से ई कैंसिल आउट हो गया तो कितना बचा यहाँ पे, सिक्स से सिक्स गया, ये भी कैंसिल आउट हो गया, टू बच गया। तो M by two equal to क्या हो जाएगा, एक्स। तो एम बाई टू ग्राम क्या हो जाएगी, डिपॉजिट हो जाएगी जब आप सिक्स एम्पियर करंट फोर्टी सेकेंड के लिए पास करते हो। तो second option is correct. Next question, when an electric current is pass through acidified water one one two M L of hydrogen gas at N T P collect at cathode in nine nine five second, the current pass in ampere. देखो क्या हो रहा है, ये एसिडिफाइड वाटर है कोई, ये एनोड है और ये कैथोड है। एनोड पॉजिटिव और कैथोड क्या होगा यहाँ पे, नेगेटिव। तो देखो इसमें दो टाइप के आयन होंगे, H plus और OH माइनस। तो यहाँ पे कौन सी गैस, जब OH माइनस आयन जा रहा है it means oxygen gas release होगी और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी। तो एनोड पे ऑक्सीजन और कैथोड पे हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी। तो आपसे पूछा क्या है इसके अंदर, करंट पूछिए। तो according to first law of Faraday, बहुत बार लिख चुका हूं मैं, number of gram equivalent equal to W upon E, I T upon nine six five double zero is equal to V upon V E. V E यहाँ पे क्या इक्विवेलेंट वॉल्यूम है और वो हाइड्रोजन के केस में क्या होगी, इलेवन पॉइंट टू लीटर होगी। तो आई आपको कैलकुलेट करना है, टाइम कितना दे रखा है, nine nine five second upon nine nine five is equal to V upon equivalent volume कितना दे रखा है आपको, ये आपको पता होना चाहिए। जब हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है तो कितना होगा, इलेवन पॉइंट टू लीटर। वॉल्यूम आपको कितना दे रखा है, one one two M L, N T P पे इतना डिपॉजिट होगा, ऐसा क्वेश्चन में दे रखा है। तो ये वन वन टू दे रखा है। इसको किस में कन्वर्ट करोगे आप, इसको एम एल में रखो तो नीचे वाली को आप लीटर को एम एल में कन्वर्ट कर लो, तो ये कितना हो जाएगा one one two double zero M L. तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो वन अपॉन हंड्रेड बचेगा इधर।
ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, डबल जीरो से double zero cancel out, it means I equal to क्या हो जाएगा, वन एम्पियर। तो कितनी टाइम तक, टाइम तो आपसे को दे रखे nine nine five second, current कितनी आ जाएगी, one ampere. Thirteen is, thirteen में कौन सा होगा, first option is correct. Next question, a current of two ampere is pass for five hours through a molten metal salt deposit, twenty two gram of metal, the oxidation state of the metal in the metal salt. तो ये भी क्या फर्स्ट लॉ ऑफ फैराडे से है। तो number of gram equivalent is equal to mole into N factor W upon E I into T upon nine six five double zero coulomb. अब आपसे उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट पूछिए, तो देखो इसमें आपसे कोई कितनी चीजें दे रखी है, देखो वेट दे रखा है, इक्विवेलेंट वेट दे रखा है, करंट दे रखा है, टाइम दे रखा है। तो इनमें से चारों चीजों में से कोई तीन चीज दी जाएगी आपको, एक चीज पूछी जाएगी। और इक्विवेलेंट वेट बराबर क्या होता है, atomic weight upon N factor, atomic weight upon N factor. तो यहाँ पे आप वेट, वेट कितना दे रखा है, वेट कितना पुट करोगे 22, तो 22 अपॉन एटॉमिक वेट कितना दे रखा है 117 अपॉन एक्स। करंट कितनी देर की है 2 एम्पियर, कितने आवर्स के लिए 5 आवर्स के लिए, 5 into sixty into sixty upon nine six five double zero. तो एक्स की वैल्यू कैलकुलेट कर लो आप, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट, और ये कितना आ जाएगा ten, six into six thirty six, three six zero into आ जाएगा one one seven upon nine six five into twenty two. ये एक्स की वैल्यू आ जाएगी। ये वैल्यू किसकी आ जाएगी, एक्स की आ जाएगी। अब इसको सोल्व कर लो, जो वैल्यू आएगी वो क्या होगी, उस मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट होगी। तो ये अप्रोक्सीमेटली वैल्यू आ जाएगी, ये लगभग थ्री टाइम्स जाएगा, और ट्वेंटी टू इंटू थ्री कितना हो जाएगा सिक्सटी सिक्स, और सिक्सटी सिक्स का वन सेवेंटी सेवन में कितना जाएगा, थ्री टाइम्स जाएगा। तो ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हो जाएगी थ्री। तो कैलकुलेशन आप कैसे करोगे, अप्रोक्सीमेटली कैलकुलेशन किया करो ताकि आंसर जल्दी आने की पॉसिबिलिटी हो। तो ऑक्सीडेशन तीन किस में, थर्ड ऑप्शन में, तो third option is correct. Next question, if the E naught cell for a given reaction has a negative value, यानी ई नोट सेल की वैल्यू क्या दे रखी है आपको, नेगेटिव दे रखी है।
Then which of the following give the correct relationship for the value of delta G naught. तो we know that delta G naught equal to होता है माइनस का N F E naught cell. Delta G के standard change in Gibbs free energy, N है number of transfer electron, F है Faraday constant, E naught cell है स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल। तो देखो इसकी वैल्यू नेगेटिव है, तो यहाँ पे आप वैल्यू क्या पुट करोगे, नेगेटिव, नेगेटिव नेगेटिव क्या हो गया, पॉजिटिव। तो डेल्टा जी नोट क्या हो गया, पॉजिटिव, यानी delta G naught greater than zero. और एक रिलेशन होता है डेल्टा जी नोट और के इक्विलिब्रियम के बीच में माइनस का R T L N K equilibrium. इसकी वैल्यू क्या है, पॉजिटिव है। तो ये वैल्यू पॉजिटिव कब आ सकती है, जब के इक्विलिब्रियम की वैल्यू क्या है, अगर एक से ज्यादा होगी तो वैल्यू नेगेटिव आएगी, लेकिन आपको तो क्या चाहिए, इसकी वैल्यू पॉजिटिव। तो के इक्विलिब्रियम की वैल्यू क्या होगी, वन बाई टू पुट कर दो, या लेस देन वन। तो के इक्विलिब्रियम क्या होगा, less than, sorry less than क्या होगा, वन होगा। तो ये कंडीशन कहां पे फुलफिल हो रही है, तो ये कंडीशन फर्स्ट ऑप्शन में फुलफिल हो रही है, तो first option is correct. Next, Kohlrausch law states that at Kohlrausch law क्या आपको बताता है, तो देखो कोलराउश लॉ क्या है, इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे क्या होगा, ये अप्लीकेबल होगा। तो सिंपल सा मैं एक एग्जांपल लेता हूं, जैसे lambda E Q infinite A L two S O four का थ्राइस। तो इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे कोलराउश लॉ फॉलो होगा, और ये किसके इक्वल होगा, जो इसमें आयंस है इलेक्ट्रोलाइट में, इसके इनफाइनाइट डाइल्यूशन के बराबर होगा। Lambda E Q infinite L M plus three plus lambda E Q infinite S O four minus two. यानी जो कोलराउश लॉ क्या है, इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे किसी भी इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन की जो कंडक्टेंस है वो उसके आयंस की इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे उसके आयन आयंस के इक्विवेलेंट कंडक्टेंस के एडिशन के इक्वल होती है। तो ये है कोलराउश लॉ। तो देखो इसमें पढ़ो आप, infinite dilution each ion makes definite contribution to conductance of an electrolyte whatever be the nature of the other ion of the electrolyte. यानी दूसरे आयन की नेचर पे डिपेंड नहीं करेगा, तो वो बिल्कुल सही है। लेकिन ये किस पे दे रखा आपको, कंडक्टेंस, कंडक्टेंस नहीं इक्विवेलेंट कंडक्टेंस। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया। सेकंड देखो, infinite dilution each ion makes definite contribution to equivalent conductance. क्या दे रखा है, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस दे रखा है of an electrolyte whatever be the nature of the other ion of the electrolyte. तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, सेकंड ऑप्शन सही होगा। यानी कोलराउश लॉ की ये डेफिनेशन है जो आपको लर्न करनी है। Next question, The equivalent conductance of M by two solution, M by two solution of weak monobasic acid, ये कोलराउश लॉ का एप्लीकेशन है। तो ये इक्विवेलेंट कंडक्टेंस दे रखी है eight mho centimetre square at infinite dilution is 400 mho centimetre square. The dissociation constant of this acid, यानी एसिड का आपको डिसोसिएशन कांस्टेंट निकालना है। तो डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या होता है वीक एसिड का, K is equal to C alpha square, और अल्फा क्या होता है, यानी कि सी कंसंट्रेशन पे equivalent conductance upon infinite dilution पे इक्विवेलेंट कंडक्टेंस। तो सी कंसंट्रेशन पे इक्विवेलेंट कंडक्टेंस कितनी देर की 8, और इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे कंडक्टेंस कितनी देर की है 400, तो 8 अपॉन 400, तो ये कितना हो जाएगा वन बाई फिफ्टी, और इसको क्या लिख सकते हो आप जीरो पॉइंट जीरो टू। ये किसकी वैल्यू आ गई आपके पास, ये अल्फा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन की वैल्यू आ गई। तो dissociation constant K is equal to क्या हो गया, सी कितना देर का है वन बाई थर्टी टू, alpha कितना देर का है जीरो पॉइंट जीरो टू, तो जीरो पॉइंट जीरो टू का स्क्वायर। तो इसको आप सिंप्लीफाई कर लो तो one by thirty two into four into ten की पावर माइनस का फोर, तो ये कितने टाइम्स जाएगा एट टाइम्स, तो one by eight into ten की पावर माइनस फोर, इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो कितना आएगा one point two five into ten की पावर माइनस का फाइव। तो देखो ऐसा कौन से ऑप्शन में दे रखा है, तो ऐसा फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है, तो first option is correct. Next question, which of the following expression correctly represent the equivalent conductance at infinite dilution of aluminum sulfate? Given that ये आपको उसके आयंस दे रखे हैं are the equivalent conductance at infinite dilution. ये कोलराउश लॉ है और कोलराउश लॉ में इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे जो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस है उसमें कोफिशिएंट इंक्लूड नहीं होंगे। मोलर कंडक्टेंस में कोफिशिएंट इंक्लूड होंगे जबकि इक्विवेलेंट कंडक्टेंस में कोफिशिएंट इंक्लूड नहीं होंगे। ये क्या है, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस है इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे। तो इसमें कौन से आयन है, एक तो एल प्लस थ्री आयन है, एक S O four minus two ion है। तो lambda E Q infinite A L plus three ion plus lambda E Q infinite S O four minus का टू आयन। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है, ऐसा सेकंड ऑप्शन है। अगर मोलर कंडक्टेंस होती तो आप एन फैक्टर इंक्लूड करते, अगर मोलर कंडक्टेंस होती तो फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाता है, सही हो जाता है। लेकिन आपको क्या पूछी, इसकी इक्विवेलेंट कंडक्टेंस पूछी, तुल्यांकी चालकता। तो इस केस में second option is correct. Next, limiting molar conductivity of ammonium hydroxide, ये भी क्या है, कोलराउश लॉ का एप्लीकेशन है, is equal to किसके इक्वल होगी, यानी इसकी आप कंडक्टेंस कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, तो lambda M infinite ammonium hydroxide is equal to lambda M infinite N H four plus plus lambda M infinite O H minus है। तो देखो ये चीज आप कैसे ऑब्टेन कर सकते हो, यानी ये इन आयंस को आपको ऑब्टेन करना पड़ेगा। तो ऐसे आयंस कहाँ पे मिलेंगे आपको? देखो ऐसे आयंस पहले में तो आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि एन एच फोर प्लस उसमें O H minus ion add होना चाहिए, लेकिन C L minus ion, ion add हो रहा है, तो ये तो गलत हो गया। इसमें भी तो सवाल ही नहीं, क्योंकि अमोनियम आयन को क्या कर रहे हो आप, माइनस में कर रहे हो। थर्ड ऑप्शन देखो, यहां से आपको क्या आएगा, एन एच फोर प्लस आएगा, यहां से आपके पास क्या आएगा, सी एल माइनस आएगा, N H four plus ion आएगा। तो ये भी इक्वेशन क्या होगी, गलत होगी। फोर्थ देखो आप, यहां से एन एच फोर प्लस आया और यहां से नेगेटिव आयन क्या आ गया, ओ एच माइनस आयन, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, और सी एल माइनस आयन और N A plus ion requirement नहीं है तो ये सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। तो fourth option is correct. Next question, on the basis of the given equivalent conductivity, यानी इसकी इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी क्या होगी। तो देखो आप क्या करोगे, इन दोनों आयन को ऐड करोगे तभी तो ये आपको मिलेगा ना, और इसका रिक्वायरमेंट नहीं तो इसको आप माइनस कर दोगे, तो lambda infinite ammonium hydroxide is equal to, इन दोनों को ऐड करो आप, तो 130 प्लस 174 माइनस 66, तो ये कितना हो जाएगा, 4 10 और 3 माइनस का 66, तो देखो ये लगभग कितना हो जाएगा, 238 के लमसम हो जाएगा। तो second option is correct. Next question 21, the limiting molar conductivity, इन तीनों आयन की लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी आपको दे रखी है रेस्पेक्टिवली, तो ये आप अच्छे से ध्यान रखें, आगे पीछे वैल्यू पुट ना करें ताकि आंसर गलत ना आए। और 0.1 एम एसिडिक एसिड सॉल्यूशन की 0.1 एम एसिडिक सॉल्यूशन की ये कंडक्टेंस आपको दे रखी है सी कंसंट्रेशन पे, सेम टेम्परेचर पे, the degree of dissociation of 0.1 M acidic acid solution at the same temperature. तो देखो आप सबसे पहले अल्फा, तो अल्फा क्या लिखोगे, lambda E Q C concentration upon lambda E Q infinite dilution पे। तो इनफाइनाइट डाइल्यूशन या लोमर लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी, तो इनसे आप एसिडिक एसिड कैसे ऑब्टेन करोगे, तो यहां से तो आपके पास क्या आएगा, एसिटेट आयन आएगा, यहां से आपके पास क्या आएगा, H plus आयन आएगा। इन दोनों को आप क्या करोगे, ऐड करोगे। लेकिन यहाँ पे नेगेटिव आयन कौन से आ रहे हैं, सी एल माइनस, और यहाँ से एन ए प्लस आयन, तो इस एन ए सी एल को आपको क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। तो देखो lambda E Q infinite acidic acid is equal to lambda E Q infinite HCl को ऐड करो plus lambda EQ infinite CH3CONA को ऐड करो minus lambda EQ infinite NaCl को सब्ट्रैक्ट करो। तो lambda EQ infinite acetic acid कितना आ जाएगा? तो देखो इसकी वैल्यू कितनी है 450, इसकी कितनी है 90, तो 425 प्लस 90 माइनस NaCl की कितनी है 125, तो ये कितना आ जाएगा 390 आ जाएगी। तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी 390। ये आपके पास कितनी आ जाएगी इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे, तो सी पे कितनी है 7.8, इनफाइनाइट पे कितनी है 390, पॉइंट हटाओगे तो नीचे क्या आ जाएगा 0, टू टाइम्स गए तो अल्फा कितना आ जाएगा आपके पास 0.02। तो अल्फा क्या है degree of dissociation for acidic acid, तो second option is correct. Next question, at 25 degree Celsius the molar conductance at infinite dilution for the strong electrolyte. ये सब के सब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट दे रखे हैं आपको, देखने से पता लग रहा है स्ट्रॉन्ग बेस है, सोल्ट है दो, इनकी आपको क्या दे रखी है मोलर कंडक्टेंस दे रखी है। तो देखो मोलर कंडक्टेंस आपको दे रखी है, इसकी आपको पूछी है। तो सबसे पहले आप इक्विवेलेंट कंडक्टेंस कैलकुलेट करें। तो we know that molar conductance is equal to क्या होता है equivalent conductance into N factor. Okay, तो आप इनकी मोलर कंडक्टेंस से इक्विवेलेंट कंडक्टेंस कैलकुलेट करोगे तो एन फैक्टर से डिवाइड कर दोगे। तो इसका एन फैक्टर कितना होता है, इसका एन फैक्टर होता है वन, इसका एन फैक्टर भी कितना होगा वन, क्योंकि नंबर ऑफ आयन से आप देखोगे इसका एन फैक्टर कितना होगा टू। तो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस देखो आप, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस किसकी, NaOH की, तो ये तो एज it is हो जाएगी कितनी 248 इंटू टेन की पावर माइनस का फोर, लेमडा इक्यू इनफाइनाइट। अब किसकी देखोगे आप NaCl की, तो NaCl की कितनी हो जाएगी 126 इंटू टेन की पावर माइनस का four. Lambda EQ infinite barium chloride की क्या हो जाएगी, अब देखो इसका एन फैक्टर टू है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस टू से डिवाइड करना पड़ेगा। तो टू एट्टी इंटू टेन की पावर माइनस का फोर बाई टू, तो ये कितना आ जाएगा वन फोर्टी इंटू टेन की पावर माइनस का फोर, ये इसकी इक्विवेलेंट कंडक्टेंस आ जाएगी। अब आपको इसकी मोलर कंडक्टेंस पूछिए तो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस कैलकुलेट कर लो। तो इन आयंस को क्या करना पड़ेगा, आपको ऐड करना पड़ेगा और इसको क्या करना पड़ेगा सब्ट्रैक्ट। तो lambda EQ barium hydroxide इनको ऐड करोगे तो कितना आएगा, 248 प्लस 140, और सब्ट्रैक्ट कर क्या करोगे, माइनस का 126 इंटू टेन की पावर माइनस फोर, क्या कर लो आप, कॉमन ले लो बाहर। तो लेमडा इक्यू इनफाइनाइट कितने आ जाएगा आपके पास, तो इसमें से माइनस करो आप, ये आ जाएगा जीरो, इन दोनों को ऐड करो आप तो 248 148 8 3 8 8 माइनस का 126, तो 388 माइनस का 126 हो जाएगा 262 262, तो ये आ जाएगा 262 इंटू टेन की पावर माइनस का 4। ये आ गया इक्विवेलेंट कंडक्टेंस। तो ये वैल्यू आप यहाँ पे पुट करो, एन फैक्टर कितना होगा इसका, एन फैक्टर होगा इसका 2, नंबर ऑफ OH माइनस आयन कितने आएंगे, 2 आएंगे, तो एन फैक्टर कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। तो lambda M infinite barium hydroxide is equal to 2 into कितना हो जाएगा, 262 इंटू टेन की पावर माइनस का 4, तो ये आ जाएगा 524 इंटू टेन की पावर माइनस का 4। ये आएगी मोलर कंडक्टेंस इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे किसकी, बेरियम हाइड्रोक्साइड की। तो second option is correct. Next question, molar conductance of electrolytic solution. Molar conductance क्या होगी, लेमडा एम। इसके डेफिनेशन अपन समझते हैं। अगर किसी भी इलेक्ट्रोलाइट के, कोई भी इलेक्ट्रोलाइट है सिंपल अपन ने ले लिया जैसे NaCl, तो किसी भी इलेक्ट्रोलाइट का 1 मोल या एन मोल ले लो आप। अगर किसी भी इलेक्ट्रोलाइट का एन मोल अगर वी एम एल सॉल्यूशन के अंदर प्रेजेंट है तो इस सॉल्यूशन की जो कंडक्टेंस होगी उसे आप क्या कहोगे, मोलर कंडक्टेंस। तो मोलर कंडक्टेंस का जो रिलेशन क्या होता है, K into thousand upon M. M यहाँ पे क्या है, कंसंट्रेशन है। तो मोलर कंडक्टेंस क्या होगी, कंसंट्रेशन की इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी। तो कौन सा ऑप्शन जाएगा, थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। Next question, the efficiency of a fuel cell. Fuel cell की एफिशिएंसी आप कैसे निकालोगे? तो देखो फ्यूल सेल की एफिशिएंसी आप कैसे निकालोगे, तो देखो टोटल एंथैल्पी डेल्टा जी यहाँ पे क्या है, गिब्स फ्री एनर्जी, वो एनर्जी जो उपयोगी कार्य में कंज्यूम होती है उसे आप क्या बोलोगे, गिब्स फ्री एनर्जी। ये है टोटल एनर्जी सिस्टम की। तो एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, एफिशिएंसी, डेल्टा जी जो यूजफुल वर्क डन है। तो आपके पास जितनी भी एनर्जी होती है वो पूरी की पूरी एनर्जी आप पढ़ाई में यूज थोड़ी करते हो, नहीं करते ना आप, बाकी काम भी तो आपको करने होते हैं। तो वो एनर्जी जो उपयोगी कार्य में खर्च होती है उसे आप डेल्टा जी, तो आपके लिए डेल्टा जी क्या है, पढ़ाई। और टोटल कितना है, डेल्टा एच, यानी सिस्टम की टोटल एनर्जी को किससे रिप्रेजेंट करोगे आप, डेल्टा एच से। तो ये हो जाएगी एफिशिएंसी। तो किसी भी सिस्टम की एफिशिएंसी आपको निकालनी है तो delta G Gibbs free energy होनी चाहिए और डेल्टा एच एंथैल्पी में आपके पास चेंज होना चाहिए। तो third option is correct. Next question की तरफ मूव करते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the chemical reaction, ये केमिकल रिएक्शन आपको दे रखी है, taking place in galvanic cell is represented by the notation. आपको सेल का रिप्रेजेंटेशन करना है, तो आप सबसे पहले देखोगे सेल का रिप्रेजेंटेशन। तो ये बीच में सॉल्ट ब्रिज, इधर इसका एनोडिक पार्ट, इधर इसका कैथोडिक पार्ट। तो एनोडिक पार्ट पे आप क्या पढ़ोगे, ऑक्सीडेशन, और कैथोडिक पार्ट पे आप क्या पढ़ोगे, रिडक्शन। तो देखो इसमें ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है और रिडक्शन किसका हो रहा है, ये चीज अपन देखेंगे। तो Ag plus ion से Ag zero में जा रहे हैं, तो ऑक्सीडेशन नंबर डिक्रीज हो रहे हैं, तो इसका क्या होगा, रिडक्शन। यहाँ हाइड्रोजन क्या है, फ्री स्टेट में है, तो इसका ऑक्सीडेशन नंबर जीरो, यहाँ पे हाइड्रोजन का क्या होगा, प्लस वन, तो ये क्या होगा, ऑक्सीडेशन। तो देखो इसमें क्या है, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है, तो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के केस में सबसे आप इनर्ट इलेक्ट्रोड क्या लोगे, प्लेटिनम। तो देखो Ag plus से Ag, ये तो हो गया रिडक्शन, एक इलेक्ट्रॉन गेन करवाना है। ऑक्सीडेशन क्या होगा, H2 से 2H plus ion plus two electron, ये क्या हो गया, ऑक्सीडेशन। तो देखो हाइड्रोजन प्लेटिनम इलेक्ट्रोड किसके लोगे आप, गैस इलेक्ट्रोड के लिए प्लेटिनम इलेक्ट्रोड लोगे। फिर हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन पुट कर दिया, फिर H plus aqueous, ये तो हो गया इसका एनोडिक पार्ट। और एनोड पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन। और कैथोडिक पार्ट में क्या पुट करोगे आप, Ag plus से Ag, ये मेटल इलेक्ट्रोड है तो इसके लिए आप कुछ भी रिप्रेजेंट नहीं करोगे। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन में दे रखा है, ऐसा थर्ड ऑप्शन में दे रखा है, थर्ड ऑप्शन is correct. हाँ, question number 26, the relationship between standard reduction potential of cell and equilibrium constant is shown by, यानी कि मानक अपचयन विभव और साम्यावस्था, साम्यावस्था स्थिरांक में क्या रिलेशन है। तो we know that at equilibrium, at equilibrium पे क्या होगा, डेल्टा जी जीरो और डेल्टा जी जीरो तो ई सेल भी क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि we know that change in Gibbs energy delta G equal to क्या होता है, माइनस का एन एफ ई सेल। ये रिलेशन तो आपने अच्छे से पढ़ रखा होगा। तो अगर ये जीरो है तो ई सेल भी क्या होगा, जीरो होगा। अब देखो नर्न्स्ट इक्वेशन क्या है, E cell equal to E naught cell minus zero point zero five nine one upon N. N यहाँ पे क्या है, number of transfer electron in the chemical reaction, log ten base K equilibrium. ये इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है जो क्या होता है, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन। तो एट इक्विलिब्रियम पे क्या होगा, डेल्टा जी जीरो, तो ई सेल भी क्या हो जाएगा, जीरो। ई सेल जीरो यहाँ पे पुट कर दो आप, तो यहाँ पे जीरो पुट करोगे तो फाइनल नर्न्स्ट इक्वेशन क्या होगी, E naught cell equal to zero point zero five nine one upon N log ten base K equilibrium. ये रिलेशन आएगा। तो देखो कौन सा रिलेशन दे रखा है, E naught cell equal to zero point zero five nine one upon N log K C. K C क्या है, के इक्विलिब्रियम। तो second option is correct. Next question, तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखो आप 27, which of the following concentration cell. Concentration cell क्या होता है, सेम इलेक्ट्रोड, यानी एनोड और जो कैथोड है वो सेम इलेक्ट्रोड होने चाहिए, और इनमें स्टैंडर्ड इनोड सेल क्या होना चाहिए, एनोड सेल जीरो होना चाहिए, और डिफरेंट कंसंट्रेशन होनी चाहिए। कंसंट्रेशन इन दोनों की क्या होनी चाहिए, डिफरेंट कंसंट्रेशन होनी चाहिए। उसे आप क्या कहोगे, कंसंट्रेशन सेल कहोगे। तो देखो आप चार आपके पास ऑप्शन दे रखे हैं, उसमें देखो पहले क्या है, सेम इलेक्ट्रोड है, बिल्कुल सही बात है, सेम इलेक्ट्रोड होने चाहिए कंसंट्रेशन सेल में, लेकिन कंसंट्रेशन देखो क्या दे रखी है, सेम दे रखी है, कंसंट्रेशन क्या होनी चाहिए, डिफरेंट होना चाहिए। तो पहला क्या हो गया, गलत ऑप्शन है। सेकंड देखो सेम इलेक्ट्रोड है लेकिन कंसंट्रेशन भी इनकी सेम है, तो ये भी गलत ऑप्शन है। थर्ड देखो डिफरेंट इलेक्ट्रोड है, एक तो जिंक का है दूसरा कॉपर का है, तो थर्ड भी क्या हो गया, गलत हो गया। फोर्थ देखो आप दोनों हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है, बिल्कुल हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है, बट इनकी कंसंट्रेशन सेम है कि डिफरेंट है, तो आप देख रहे हो दोनों की कंसंट्रेशन क्या होगी, डिफरेंट होगी। It means ये क्या है, कंसंट्रेशन सेल है, तो fourth option is correct. Next question 28, standard reduction potential दे रखा है इन चारों मेटल्स का, continue respectively. Which one of the following is strong oxidizing agent. तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होगा, तो we know that जिस मेटल का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल जितना ज्यादा होगा वो उतना ही ज्यादा क्या होगा, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा।
तो we know that standard reduction potential जिसका ज्यादा होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका होगा, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के। अब देखो आप स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल किसका ज्यादा है, तो देखो लिथियम, उसके बाद में बेरियम, उसके बाद में क्या है सोडियम, और उसके बाद में मैग्नीशियम। चार आपको क्या दे रखी है, मेटल्स दे रखी है, और उनका आपको रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है। माइनस का 3.05, सेकेंड है माइनस का 2.90, थर्ड है माइनस का 2.71 और फोर्थ है माइनस का 2.37। तो जिनका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल जितना ज्यादा होगा वो उतना ही स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। तो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल किसका ज्यादा है, टॉप टू बॉटम जाओगे इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में तो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल इंक्रीज होगा, और जो नीचे नीचे मेटल या फिर नॉन मेटल है वो उतनी ज्यादा क्या होगी, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगी। तो यहाँ पे मैग्नीशियम का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा, तो ये इतना ही ज्यादा क्या होगा, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। तो fourth option is correct. Next question 29, ये सेल का रिप्रेजेंटेशन दे रखा है। आपको पता है बीच में सॉल्ट ब्रिज होता है, इधर एनोडिक पार्ट होता है, इधर कैथोडिक पार्ट होता है, एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है, कैथोड पे रिडक्शन होता है। इसका आपको ई नोड सेल दे रखा है, ठीक है। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट आपसे पूछा, तो जस्ट इससे पहले जो क्वेश्चन 26 अपन ने डेराइव किया था उसमें ये तो डेराइव किया था जो स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल है और के इक्विलिब्रियम में क्या रिलेशन, तो E naught cell equal to क्या होगा 0.0591। ये रिलेशन आपको याद होनी चाहिए ताकि कैलकुलेशन क्या हो फास्ट हो। नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, तो chemical reaction number of transfer electron कितने, 2 log 10 base K equilibrium. E naught cell कितना है 1.10, तो ये 1.10, इसको आप अप्रोक्सीमेटली कैलकुलेट करो तो इसका इसमें लगभग कितनी बार जाएगा, 0.03 टाइम्स डिवाइड होगा, तो ये 0.03 log 10 base K equilibrium. Point से पॉइंट क्या हो गया, कैंसिल होगा, इसमें लगभग कितनी बार जाएगा 37 टाइम्स, तो 37 इक्वल टू क्या हो जाएगा log 10 base के इक्विलिब्रियम। तो के इक्विलिब्रियम इक्वल टू क्या होगा 10 की पावर प्लस का 37। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन दे रखा है, ऐसा कोई सा नहीं दे रखा, यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट हो गया, यहाँ पे आप 10 की पावर 37 इसको रीड करें, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, second option is correct. Next question 30, ये देखो आपको क्या दे रखा है, इनका रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है, Fe प्लस टू से Fe और Fe प्लस थ्री से Fe प्लस टू, दोनों का रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है, और इस सेल रिएक्शन का आपको सेल पोटेंशियल कैलकुलेट करना है। तो E naught cell equal to एनोड रिडक्शन किसका, कैथोड का माइनस का एनोड रिडक्शन किसका, एनोड का आप पुट करोगे तो आपके पास इस सेल रिएक्शन का एनोड सेल आ जाएगा। तो देखो आप इस रिएक्शन को देखो, F E F E plus two में जा रहे हैं, तो देखो इसका क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। ऑक्सीडेशन होगा तो उसको किसकी तरह आप किसकी तरह पुट करोगे, एनोड की जगह। और एफ ई प्लस थ्री से एफ ई प्लस टू में ये क्या हो रहा है, रिडक्शन, और रिडक्शन एज ए कैथोड की जगह आप पुट करोगे। तो देखो एफ ई से एफ ई प्लस टू है और एक देर का एफ ई प्लस थ्री से एफ ई प्लस टू, तो देखो आप क्या पुट करोगे, E naught cell is equal to, ये कैथोड की तरह बिहेव कर रहे हैं, it means आप क्या पुट करोगे, ऑक्सीडेशन हो रहा है इसका, तो ये हो जाएगा zero point zero sorry zero point seven seven one minus anode F E से एफ ई प्लस टू, ये किसकी तरह बिहेव करेगा, एनोड की तरह, तो माइनस, और इसका वैल्यू क्या दे रही है, माइनस पॉइंट फोर फोर वन, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, one point two one two volt. इन दोनों को ऐड करोगे आपके पास तो इस रिएक्शन का आपके पास स्टैंडर्ड सेल पोटेंशियल आ जाए। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, first option is correct. Next question thirty one, on the basis of following E naught value the standard oxidising agent. अब देखो आपको क्या दे रखा है यहाँ पे, आपको इन दोनों रिएक्शन के अंदर आप देखोगे रिडक्शन हो रहा है, तो आपको क्या दे रखा है, रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है, और आपको स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट निकालना है तो सॉरी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दे रखा है, तो आप इसको रिडक्शन पोटेंशियल में कन्वर्ट करोगे। तो आप क्या करोगे, मैग्नीट्यूड तो सेम रहेगा बट क्या चेंज हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, प्लस का जीरो पॉइंट थ्री फाइव वोल्ट, और यहाँ पे क्या आएगा, प्लस का जीरो पॉइंट सेवन सेवन वोल्ट। ये आपने क्या कैलकुलेट कर लिया, ये आपने रिडक्शन पोटेंशियल कैलकुलेट कर लिया, और रिएक्शन क्या हो जाएंगी, रिवर्स हो जाएंगी। तो आपसे पूछा कि स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा है, तो जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा होगा वो उतना ही ज्यादा क्या होगा, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, जो एप्लीकेशंस ऑफ Electrochemistry में आपने पढ़ रखा होगा। तो इस रिएक्शन को उल्टा करोगे तो ये क्या हो जाएगा आपका स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो first option is correct. Next question thirty two, ये आपको रिएक्शन दे रखी है दो, उनका आपको स्टैंडर्ड सेट सेल पोटेंशियल दे रखा है, और इस रिएक्शन का आपको क्या पूछ रखा है, इस रिएक्शन का आपको इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पूछ रखा है। तो आप इन दोनों रिएक्शन से ये रिएक्शन आप कैसे ऑब्टेन करोगे, तो ये आपको जज करना है। तो देखो कॉपर प्लस वन है वो इस साइड आ रहा है, किस साइड, रिएक्टेंट के साइड, तो सेकंड इक्वेशन को आपको चेंज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप इसको क्या करोगे, डेल्टा गिब्स एनर्जी में चेंज करोगे, तभी आप क्या कर सकते हो, ऐड कर सकते हो, सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। तो डेल्टा जी इक्वल टू क्या होता है, तो we know that delta G equal to होता है माइनस का N F E naught cell. N क्या, नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन, इसमें नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने हैं, टू, तो माइनस का टू एफ और इसकी वैल्यू क्या है एनोड सेल की, पॉइंट थ्री थ्री सेवन। ऐसे आप क्या करोगे, delta G naught two calculate करो तो delta G naught two equal to क्या हो जाएगा, माइनस का वन एफ और यहाँ पे क्या पुट करोगे, जीरो पॉइंट वन फाइव थ्री, ये आ गया। अब क्या करोगे, इसको तो आपको रिवर्स करना पड़ेगा, कौन सी इक्वेशन, सेकंड को, फर्स्ट में कोई चेंज नहीं होगा। तो जो थर्ड इक्वेशन है ये आपको डेल्टा जी नॉट थ्री दे दो आप, तो delta G naught three equal to क्या हो जाएगा, इक्वेशन सेकंड को रिवर्स करोगे तो delta G naught one minus delta G naught two, reverse कर दिया। अब वैल्यू पुट कर दो तो इसमें क्या आएगा, माइनस का N, number of transfer electron कितना है वन, तो माइनस का one F E naught cell is equal to delta G one क्या है, माइनस का टू एफ और ये कितना है zero point three three seven minus आगे डेल्टा जी नोट की वैल्यू क्या दे रखी है, माइनस का वन एफ इंटू कर देते हैं पॉइंट वन फाइव थ्री। अब देखो सब जगह माइनस एफ है तो माइनस एफ से माइनस एफ कैंसिल आउट कर दो, तो ई नोट सेल कितना आ जाएगा, two into point three three seven minus zero point one five three. तो टू से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, फोर सेवन सिक्स यानी जीरो पॉइंट क्या आ जाएगा, six seven four minus zero point one five three, तो ये लगभग जीरो पॉइंट फाइव टू के लमसम आएगा। तो देखो थर्ड रिएक्शन का जो आपको इलेक्ट्रॉड विभव है वो क्या आएगा, जीरो पॉइंट फाइव टू। तो ऐसे क्वेश्चन बहुत कर रखे हैं, NEET के अंदर भी आ चुके हैं। तो ऐसे क्वेश्चन में क्या करोगे, आपको फाइनल रिएक्शन कैसे ऑब्टेन करनी है वो आप देखोगे, इन दोनों रिएक्शन में आप रिवर्स करोगे कि या ऐड करोगे, इनको आप डेल्टा जी नोड में कन्वर्ट करना ना भूलिएगा, नहीं तो आपके पास गलत आप ऑप्शन आ जाएगा। Next question thirty three, a solution contain, इस सॉल्यूशन के अंदर ये ये चीजें है। The solution was treated with iodine at thirty five degree Celsius. दोनों का आपको क्या दे रखा है, रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है, द फेवरेबल रेडॉक्स रिएक्शन। तो ऐसे क्वेश्चन को आप क्या करोगे, आप ऑप्शन से चेक करो, I minus will be oxidize I two, तो आई माइनस क्या होगा, ऑक्सीडाइज होगा, किसमें, आई टू में। तो क्या हो रहा है, इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, माइनस वन से किसमें जा रहा है, जीरो में ऑक्सीडेशन हो रहा है। बाकी का क्या होगा, फिर रिडक्शन होगा, यानी एफ ई प्लस थ्री से एफ ई प्लस टू में जाएगा। इसका क्या हो गया, रिडक्शन हो गया। अब इसका एनोड सेल आप निकाल लो, तो इसका एनोड सेल क्या आएगा, कैथोड में से एनोड का आप माइनस करोगे तो यहाँ कैथोड की तरफ बिहेव कौन करेगा, जिसका रिडक्शन हो रहा है, तो ये कैथोड की तरफ बिहेव करेगी और ये एनोड की तरफ बिहेव करेगी। ठीक है, अब देखो आप, ये तो किसका दे रखा है, ये रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है, पॉइंट सेवन में से आप माइनस करोगे जीरो पॉइंट फाइव थ्री, तो देखो ये क्या जीरो पॉइंट सेवन सेवन में से माइनस करोगे जीरो पॉइंट फाइव थ्री सिक्स, तो इसकी वैल्यू देखो पॉजिटिव आएगी और एनोड सेल पॉजिटिव आ जाएगा, it means reaction क्या होगी, स्पॉन्टेनियस हो जाएगी। तो देखो पहला ऑप्शन क्या दे रखा है, I minus will be oxidize I two, I minus I two में ऑक्सीडाइज हो रहा है, तो ये क्या होगा फिर रिड्यूस होगा। तो क्या सही है कि गलत है, बिल्कुल सही है। ऐसे आप कौन से ऑप्शन को चेक करोगे, सेकंड को, ऐसे क्या करोगे, थर्ड को। अब सेकंड में F E plus two is oxidize F E plus three, तो सेकंड और देख लेते हैं, एफ ई प्लस थ्री है, सॉरी एफ ई क्या दे रखा है, plus two, F E plus plus two है जो ऑक्सीडाइज किसमें हो रहा है, एफ ई प्लस थ्री में, ये ऑक्सीडाइज होगा तो उसको क्या करेगा, रिड्यूस करेगा, तो आई टू किसमें जाएगा, ये आई माइनस आएगा यहाँ पे, आई माइनस किसमें कन्वर्ट होगा, आई टू में कन्वर्ट होगा। जब इसका आप इनोड सेल निकालोगे तो वो क्या आएगा, zero point five three six minus zero point seven seven, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, नेगेटिव आएगी, ये वैल्यू नेगेटिव आएगी तो डेल्टा जी नोट क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, क्योंकि इसकी वैल्यू क्या है, नेगेटिव है, तो डेल्टा जी नोट की वैल्यू पॉजिटिव, तो रिएक्शन क्या हो जाएगी, नॉन स्पॉन्टेनियस हो जाएगी, तो वो प्रोसेस क्या होगा, पॉसिबल नहीं होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, फर्स्ट ऑप्शन is correct. तो थर्टी थ्री में कौन सा होगा, फर्स्ट ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर, देखो चार आपको क्या दे रखे हैं, मेटल्स के रिडक्शन पोटेंशियल दे रखे हैं, ठीक है। ऑक्सीडाइजिंग पावर, तो मैंने आपको बहुत बार बता चुका हूं कि रिडक्शन पोटेंशियल डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ऑक्सीडाइजिंग पावर की। ये एप्लीकेशंस ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में आपने पढ़ रखा होगा।
ओके, तो देखो जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा उसकी ऑक्सीडाइजिंग पावर भी ज्यादा होगी। अब देखो ऑप्शन में पहले में रिडक्शन पोटेंशियल सबसे ज्यादा है तो कोबाल्ट प्लस थ्री की जो ऑक्सीडाइजिंग पावर होगी वो सबसे ज्यादा होगी, उसके बाद में पीबी प्लस फोर की, उसके बाद में सीरियम प्लस फोर की, और उसके बाद में बिस्मथ प्लस थ्री की। इनकी ऑक्सीडाइजिंग पावर का क्या है ऑर्डर। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? Fourth option is correct. Next question 35, for the cell reaction. ये सेल रिएक्शन दे रखी है, इनोड सेल आपको दे रखा है, एक इलेक्ट्रोड का आपको रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है तो दूसरे इलेक्ट्रोड का आप रिडक्शन पोटेंशियल कैलकुलेट कर सकते हो। सिंपल सा क्वेश्चन है। तो देखो ये तो किसकी तरह बिहेव करेगा, क्या हो रहा है यहाँ पे, रिडक्शन हो रहा है तो ये कैथोड की तरह बिहेव करेगा, यहाँ पे क्या हो रहा है ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ये एनोड की तरह बिहेव करेगा। तो E naught cell equal to क्या हो जाएगा, एनोड रिडक्शन किसका, सीरियम प्लस फोर से सीरियम प्लस थ्री, ये तो क्या हो गया cathode minus anode reduction, cobalt plus two से कोबाल्ट का ये किसकी तरह बिहेव करेगा, एनोड की तरह। तो एनोड सेल कितना दे रखा है 1.89, तो यहाँ पे क्या आएगा 1.89 आएगा। कैथोड यहाँ पे क्या है, कैथोड का आपको कैलकुलेट करना है तो इसको आप एक्स मान लो, माइनस एनोड का कितना दे रखा है माइनस का 0.28 और रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है आपको, तो इसको आप इधर लेके आओगे तो क्या होगा, x की value x equal to 1.89 minus का 0.28, तो इसकी वैल्यू आएगी 1 पॉइंट लगभग 6 के अप्रोक्सीमेटली। तो ऐसा ऑप्शन कौन सा दे रखा है, पॉजिटिव में आएगी, तो ऐसा ऑप्शन कौन सा दे रखा है, सेकंड ऑप्शन। तो second option is correct. Next 36, the potential of standard hydrogen electrode is zero, यानी स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल जीरो अपन अज्यूम करते हैं, तो ऐसा कौन से में दे रखा है, तो डेल्टा जी नॉट रिलेशन आपको पता है, delta G naught F equal to क्या होता है, माइनस का एन एफ ई सेल। अगर इसको आपने क्या पुट कर लिया, जीरो अज्यूम कर लिया, तो delta G naught F formation hydrogen क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन दे रखा है, ऐसा फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है, तो first option is correct. 37, E one E two E three are EMF value three galvanic cell, तीन गैल्वेनिक सेल दे रखे हैं, इसकी ईएमएफ वैल्यू आपको दे रखी है E one E two R E three. तो देखो ई वन क्या होगा, इसकी नैनसेट इक्वेशन लिखो, ई वन क्या होगा, E naught cell minus zero point zero five nine one upon N log ten base Z N plus two की कंसंट्रेशन अपॉन कॉपर प्लस टू की कंसंट्रेशन। नैनसेट इक्वेशन सबको लिखनी आती है। अब देखो आप क्या करोगे, ये वैल्यू पुट करोगे, इन दोनों की कंसंट्रेशन पुट करोगे। तो देखो जिंक की क्या दे रखी है वन, तो ऊपर क्या पुट करोगे आप वन, नीचे कितनी दे रखी है कॉपर प्लस टू की जीरो पॉइंट वन, पॉइंट को उठाओगे तो ऊपर कितना आएगा टेन। तो देखो ये क्या आएगा, ई नॉट सेल माइनस क्या आएगा zero point zero five nine one upon N की वैल्यू क्या पुट करोगे टू करोगे, ये तो क्या आ जाएगा ई वन आ जाएगा। ऐसे ही ई टू, तो ई टू क्या आएगा ई नॉट सेल माइनस का zero point zero five nine one upon N log ten base. अब देखो प्रोडक्ट में कंसंट्रेशन वन और रिएक्टेंट में भी वन, यानी कि वन अपॉन वन की वैल्यू क्या होगी लॉग टेन बेस वन की वैल्यू जीरो, तो यहाँ पे क्या आएगा सिर्फ ई नॉट सेल आएगा। Third E three equal to क्या आ जाएगा ई नॉट सेल माइनस का zero point zero five nine one by क्या आएगा बाई टू, या एन पुट कर दो, सब जगह एन पुट कर रहे हो तो लॉग टेन बेस प्रोडक्ट कितना है जीरो पॉइंट वन, रिएक्टेंट कितना है वन, पॉइंट को हटाओगे तो नीचे कितना आएगा टेन, जब टेन ऊपर जाएगा तो टेन की पावर माइनस वन, वो माइनस वन कहाँ जाएगा आगे आ जाएगा, तो यहाँ पे वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ प्लस हो जाएगी। तो देखो ये तो जुड़ रहा है, ये माइनस हो रहा है, ये क्या है सिर्फ ई नोट सेल आपको ऑब्टेन हो रहा है। तो देखो सबसे पहले सबसे ज्यादा वैल्यू किसकी होगी ई थ्री की होगी, क्योंकि इसमें कुछ ऐड हो रहा है, तो ई थ्री सबसे ज्यादा होगा, उसके बाद में उसके बाद में ई टू, और सबसे कम क्या होगा ई वन। ये इनके रिडक्शन पोटेंशियल का ऑर्डर होगा, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है माइनस हो रहा है। ऐसा कौन सा ऑप्शन है, ऐसा सेकंड ऑप्शन, तो सेकंड ऑप्शन is correct. तो question number thirty eight, what will be the electrode potential of hydrogen electrode which is filled with HCl solution of pH value आपको दे रखी है वन। तो वैसे तो आपको इसका सीधा रिलेशन पता होगा, फिर भी अपन डेराइव कर लेते हैं। Two H plus ion HCl aqueous state से दो इलेक्ट्रॉन गेन करके किस में जाएगा H2 gas में जाएगा। ओके, इसके लिए नैनसेट इक्वेशन लिखो तो E cell equal to E naught cell कितना है जीरो, तो जीरो माइनस का zero point zero five nine one by two log ten base P H two hydrogen gas का pressure upon H plus N की कंसंट्रेशन का स्क्वायर।
तो ई सेल इक्वल टू क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन कितने, टू, तो इसको आप क्या लिख सकते हो, zero point zero five nine one by two. Hydrogen gas का प्रेशर कुछ भी नहीं दे रखा है तो आप क्या अज्यूम करोगे, वन एटीएम अज्यूम करोगे। तो log ten base one upon H plus ion की कंसंट्रेशन का स्क्वायर, ये कहां चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो ये वैल्यू क्या आएगी, माइनस का zero point zero five nine one by two log ten base H plus ion की कंसंट्रेशन की पावर माइनस का टू। माइनस टू कहाँ आ जाएगा, आगे आ जाएगा, तो माइनस टू से माइनस टू क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ये चीज इससे क्या हो जाएगी, कैंसिल आउट हो जाएगी। तो E cell equal to क्या हो जाएगा, minus of minus zero point zero five nine one log ten base H plus ion की कंसंट्रेशन। इस चीज को आप क्या लिख सकते हो, इसको पीएच लिख सकते हो। तो क्या आ जाएगा, minus zero point zero five nine one into pH. और पीएच कितनी देर की है, वन, तो ये क्या आ जाएगा, माइनस का zero point zero five nine one into one volt. और इसको आप किस में कन्वर्ट कर सकते हो, इसको मेगा वोल्ट में भी कन्वर्ट कर सकते हो। तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। तो फोर्थ ऑप्शन is correct. हाँ, question number thirty nine, which of the following curve give the variation of lambda m infinite with root c for acidic acid। ये क्या है, वीक इलेक्ट्रोलाइट है, वीक इलेक्ट्रोलाइट जिसके लिए अल्फा कितना होता है, लेस देन हंड्रेड परसेंट, यानी हंड्रेड परसेंट से क्या होगा, अल्फा इसका कम होगा। और धीरे धीरे डाइल्यूट करोगे तो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन क्या होगा, इंक्रीज होगा। जबकि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए अल्फा कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। तो रूट सी और अगर मोलर कंडक्टेंस के बीच में अपन ग्राफ प्लॉट करें तो जैसे जैसे degree of dissociation alpha increase होगा वैसे वैसे क्या होगा, मोलर कंडक्टेंस भी इंक्रीज होगी। तो रूट सी और मोलर कंडक्टेंस के बीच में अपन ग्राफ प्लॉट करें तो इसका ग्राफ कुछ ऐसा आता है। धीरे धीरे मोलर कंडक्टेंस क्या होती है, कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है धीरे धीरे, जब मोलर कंडक्टेंस इंक्रीज होगी। तो ऐसा तो वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए ऐसा ग्राफ है, वीक इलेक्ट्रोलाइट यानी एसिडिक एसिड, जबकि ये किसके लिए, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए ग्राफ है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। Next question, question number forty, A solution containing 1 mole per litre of each copper nitrate, silver nitrate, mercuric nitrate और magnesium nitrate is being electrolyzed by using inert electrode. The value of standard electrode potential, यानी ये स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल सबकी वैल्यू आपको गिवन है इसके अंदर, ठीक है। एक विलियन जिसमें प्रति लीटर में ये सब गिवन है, आपने क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लिया होगा। अब देखो इन चारों के आपको क्या दे रखे हैं, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दे रखे। तो देखो सबसे ऊपर कौन सा होगा, यानी कि डिपॉजिट होने की टेंडेंसी क्या होगा, जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा होगा, रिडक्शन पोटेंशियल जिसका हाई होगा, easily deposited on the cathode, वो कैथोड पे आसानी से क्या होगी, डिपॉजिट होगी। अब देख लो आप रिडक्शन पोटेंशियल किसका ज्यादा होगा, तो सबसे ज्यादा रिडक्शन पोटेंशियल किसका होगा, एजी सबसे नीचे होगा, उसके बाद में क्या होगा एचजी, उसके बाद में कॉपर, और मैग्नीशियम तो क्या, मैग्नीशियम का तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज्यादा होता है, बीच में क्या जाता है H2 आ जाता है। तो डिपॉजिट होने की टेंडेंसी है वो सबसे पहले क्या होगी, सिल्वर होगी, उसके बाद में क्या होगा मरकरी, उसके बाद में कॉपर। लेकिन मैग्नीशियम डिपॉजिट नहीं होगा क्योंकि इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या है, बहुत ज्यादा है। तो उससे पहले H2 क्या हो जाएगा, डिपॉजिट हो जाएगा। तो डिपॉजिट होने की टेंडेंसी क्या हो, Ag, Hg और copper. Next question 41, a gas X at 1 atm is bubbled through a solution containing mixture of 1m Y minus and 1m Z minus. इनका आपको रिडक्शन पोटेंशियल देखो दे रखा है क्वेश्चन के अंदर, रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है, तो Z सबसे नीचे क्या आएगा, Z, फिर Y और फिर X। Reduction potential top to bottom जाओगे तो क्या होगा, रिडक्शन पोटेंशियल इंक्रीज होगा। तो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के अंदर एक एप्लीकेशन है कि high reactive metals low reactive metals को उसके सॉल्यूशन से डिस्प्लेस कर देगी। तो देखो X, Y और Z को डिस्प्लेस कर सकती है क्योंकि X क्या है, हाई रिएक्टिव मेटल्स है, लेकिन Z, Y और X को डिस्प्लेस है नहीं कर सकता, ये आपने देखा होगा। तो पहला ऑप्शन देखो, Y will oxidise X and not Z। Y है वो Z को क्या कर देगा, रिड्यूस कर देगा। Y will oxidise X, यानी X को ऑक्सीडाइज करेगा लेकिन Z को ऑक्सीडाइज नहीं करेगा। तो अपन ऐसे भी बोल सकते हैं जो Y metal है वो Z को क्या कर सकता है, रिड्यूस कर सकता है, लेकिन X को रिड्यूस नहीं करेगा। तो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। Second option, Y will oxidise Z, Y Z को रिड्यूस करेगा, ऑक्सीडाइज नहीं करेगा, तो सेकंड ऑप्शन गलत है।
तो फर्स्ट ऑप्शन सही हो गया। Next question 42, for the electrochemical series, ये आपको एक सेल का रिप्रेजेंटेशन दे रखा है, इन दोनों के रिडक्शन पोटेंशियल आपको गिवन है। From this data one can deduce that. तो इनमें से कौन सा एक ऑप्शन सही होगा? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखो आप पहला आप देखते हैं, ये कोई सेल रिएक्शन क्या स्पॉन्टेनियस है, तो ये आप किससे पता करोगे? ये आप एनोड सेल से पता करोगे। एनोड सेल अगर पॉजिटिव आ गया it means क्या है, ये स्पॉन्टेनियस हो जाएगी। तो एनोड सेल आप पता कर लो, anode cell is equal to, इसमें देखो ये किसकी तरह बिहेव करेगा, ऑक्सीडेशन हो रहा है कि रिडक्शन? ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ये एनोड की तरह बिहेव करेगा, ये रिडक्शन हो रहा है तो ये कैथोड की तरह बिहेव करेगा। तो इसका रिडक्शन पोटेंशियल कितना है? इसका रिडक्शन पोटेंशियल 0.33 माइनस, ये तो क्या है हो गया कैथोड का रिडक्शन पोटेंशियल माइनस एनोड का रिडक्शन पोटेंशियल 0.44, ये तो माइनस का 0.11 वोल्ट आ जाएगा, जो कि क्या है नेगेटिव आ गया। It means ये स्पॉन्टेनियस रिएक्शन नहीं होगी, क्या होगी फिर, नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होगी। तो पहला हो गया गलत। सेकंड देखो आप, इसका क्या हो रहा है रिडक्शन, इसका हो रहा है ऑक्सीडेशन। तो इस सेकंड वाले केस में एनोड सेल क्या आएगा, 0.44 माइनस 0.33, ये आ जाएगा प्लस का 0.11। तो देखो एनोड सेल क्या आ गया, पॉजिटिव हो गया, और एनोड सेल जैसे ही पॉजिटिव आ गया तो वो रिएक्शन क्या हो जाएगी, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हो जाएगी, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, सेकंड ऑप्शन is correct. बाकी दो ऑप्शन तो आपने देख लिए होंगे जो कि दोनों गलत हैं। Next question 43, saturated solution of potassium nitrate is used to make salt bridge. Salt bridge क्या होता है, उसके एप्लीकेशंस क्या होते हैं, ये आपको अच्छे से पता होगा। सॉल्ट ब्रिज एक you type की शेप होती है जिसमें इनर्ट इलेक्ट्रोलाइट KNO3, ammonium nitrate ये डाले जाते हैं। और ये क्यों डाले जाते हैं, इनके भी पीछे कुछ रीजंस होते हैं। दोनों की वेलोसिटी सेम होनी चाहिए, जितनी कैटायन की वेलोसिटी, ये कैटायन और एनायन, कैटायन और एनायन दोनों की वेलोसिटी सेम होनी चाहिए, क्योंकि सॉल्ट ब्रिज क्या करता है, दोनों इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन के अंदर न्यूट्रलिटी को मेंटेन करने का काम करता है। ये एनोड है, ये कैथोड है, इसमें बैटरी लगाने की जरूरत है नहीं, ये सॉल्ट ब्रिज होता है। इसमें, इसमें KNO3 का इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन होता है। तो यहाँ पे कौन सा चार्ज इकट्ठा होता है आपको पता होगा, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज इकट्ठा होता है, और यहाँ पे कौन सा चार्ज इकट्ठा होता है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, सॉरी यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज इकट्ठा होगा और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज इकट्ठा होगा।
ठीक है, तो इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए यहाँ पे कौन सा आयन आएगा, यहाँ पे न्यूट्रलाइज करने के लिए नेगेटिव आयन आएगा, इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए पॉजिटिव आयन आएगा। It means दोनों की वेलोसिटी क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। सॉल्ट ब्रिज दोनों इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन के बीच में इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करने का काम करता है और लिक्विड लिक्विड पोटेंशियल को क्या करता है, मिनिमाइज करता है। और तो दोनों की वेलोसिटी सेम होगी तभी क्या होगा, ये एक दूसरे को इजीली क्या करेंगे, न्यूट्रलाइज करेंगे और सेल लंबे टाइम तक वर्किंग करेगा। तो देखो किसमें वेलोसिटी सेम है, velocity of potassium is greater than that of nitrate ion, second velocity of nitrate ion is greater than that of potassium ion, velocity of both cation and anion are nearly the same. The third option is correct. Next question 44, standard electrode potential are given, यानी कि चार आपको स्टैंडर्ड यहाँ पे C R two seven minus two है, इन चारों के आपको स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल आपको दे रखे हैं। ठीक है, identify the only incorrect statement regarding the quantitative estimation of aqueous ferrous nitrate solution, यानी कि किस में इसका क्वांटिटेटिव एनालिसिस आप नहीं कर सकते। तो देखो पहला ऑप्शन देखो आप, M N O four minus can be use in aqueous H C L solution, क्या इसको यूज कर सकते हो क्या आप? तो देखो M N O four minus, we know that ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, क्योंकि यहाँ पे मैंगनीज का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, प्लस सेवन है। ये प्लस सेवन से किसमें जाएगा, एम एन प्लस टू में जाएगा, तो इसका क्या होगा, रिडक्शन होगा। ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो ये दूसरे को ऑक्सीडाइज करेगा, किसको ऑक्सीडाइज करेगा, आई माइनस से आई टू को ऑक्सीडाइज करेगा। ठीक है, ये आई टू को क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा। तो इसका एनोड सेल जब आप कैलकुलेट करोगे, एनोड सेल ये तो किसकी तरह बिहेव करेगा, रिडक्शन, रिडक्शन कैथोड लोगे आप और ऑक्सीडेशन क्या लोगे, एनोड लोगे। तो आप इसका एनोड सेल देखो क्या आएगा, ये तो M N O four minus और यहाँ पे सॉरी सी एल टू लेना, यहाँ पे आप क्या लोगे, C L two, C L minus से क्या लोगे आप, सी एल माइनस से सी एल टू। तो इनका एनोड सेल देखो आप क्या आएगा, 1.51 माइनस का 1.40, ये कितना आएगा, one zero point one one volt आ जाएगा। तो एनोड सेल क्या आ गया, पॉजिटिव आ गया। एनोड सेल पॉजिटिव आते ही क्या होगी, रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी, लेकिन आप इसके साथ इसका मात्रात्मक आकलन नहीं कर सकते क्योंकि इसका भी सेल पोटेंशियल आ जाएगा जिसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, एनोड सेल क्या हो जाएगा उस केस में जब आप इसका एस्टिमेशन करोगे तो ये नेगेटिव हो जाएगा और नेगेटिव हो जाए तो सेल रिएक्शन क्या हो जाएगी, नॉन स्पॉन्टेनियस। तो कौन सा ऑप्शन इसके अंदर इनकरेक्ट है, फर्स्ट ऑप्शन। तो first option is incorrect.
Last and final question है, silver nitrate was added in aqueous solution, KCl solution was gradually and the conductivity of the solution was measured, the plot of conductance versus the volume of silver nitrate. जब KCl विलयन में सिल्वर नाइट्रेट को आप धीरे धीरे पुट कर रहे हो, ये ये KCl solution है और इसमें पुट कर रहे हो आप सिल्वर नाइट्रेट AgNO3, ओके। तो देखो जैसे आपने एक ड्रॉप सिल्वर नाइट्रेट की डाली तो KCl solution है वो सिल्वर नाइट्रेट के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेगा, पीपीटी बना लेगा, प्रीसिपिटेट। किसकी फॉर्म में, AgCl की फॉर्म में बना लेगा। तो जैसे जैसे डालोगे आप सिल्वर नाइट्रेट वैसे वैसे किसका फॉर्मेशन होगा, पीपीटी का फॉर्मेशन होगा। तो इसके बीच में ग्राफ कैसा आएगा, तो इसमें देखो मोलर कंडक्टेंस और वॉल्यूम, वॉल्यूम किसकी, सिल्वर नाइट्रेट की आप मिक्स कर रहे हो। तो एक टाइम ऐसा आएगा कि पूरा का पूरा KCl सिल्वर नाइट्रेट के साथ रिएक्शन करके किस में कन्वर्ट हो चुका है, पीपीटी में कन्वर्ट हो चुका है। तो इनिशियली इसकी कंडक्टेंस क्या होगी, एकदम कांस्टेंट रहेगी, लेकिन इस पॉइंट के बाद में क्या होगा, पूरा का पूरा KCl क्या हो चुका है, सॉल्यूशन से प्रीसिपिटेट में कन्वर्ट हो चुका है। अब आप AgNO3 अगेन AgNO3 मिलाओगे तो Ag प्लस और नाइट्रेट आयन, इन दोनों आयनों की आयनिक कंडक्टेंस होने की वजह से ये जो मोलर कंडक्टेंस है वो धीरे धीरे क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो पहले कांस्टेंट रहेगी, उसके बाद में इंक्रीज होगी। तो देखो ऐसा कौन सा ऑप्शन दे रखा है, ऐसा फोर्थ ऑप्शन दे रखा है, तो फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट. तो देखो स्टूडेंट, आज अपने 45 क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं। तो Electrochemistry में लगभग सभी टाइप के कॉन्सेप्ट इस चैप्टर के अंदर आ चुके हैं, ठीक है। बाकी कल करते हैं। Thank you so much.